हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel live life easy and the series आओ बहन बातें करें। तो अभी मैं ट्रेनिंग से वापस आ रही हूँ, घर जाके आप लोगों से पहले बात वाला ही शूट करूँगी। और दो ये पैकेट आए हुए थे तो शॉपिंग है, शॉर्ट में दिखा रही हूँ, डिटेल में आपको दूसरे चैनल पे। अब इनका रिव्यू शेयर करूँगी जब ये सारे प्रोडक्ट आ जाएंगे, एक आधी और रह गया है। तो एक तो ये छः बास्केट थी और ये हैं जी मेकअप ब्लेंडर जो इस टाइम पे अब चल रहे हैं, चार का ये सेट है, तो ये इजी टू वॉश होते हैं। अब शुरू करते हैं अपनी सहेलियों वाली बातें। हाँ जी, <laughs> तो आओ बहन बातें करें कि ऑफिशियल शुरुआत करते हैं अब इस वाले व्लॉग में। और उससे पहले आपकी बात करूं, मैं थोड़ी सी अपने आप के साथ शेयर करना चाह रही हूँ क्योंकि जो मुझे फील हो रहा है आज, तो मैं आपको पता है मैं कभी-कभी कविताएं लिखती हूँ, तो वो मैं यहाँ पे वाईटी में कम्युनिटी पोस्ट में शेयर करती हूँ जहाँ पर टेक्स्ट लिखा जा सकता है, और या फिर अपने एफबी पेज पर शेयर करती हूँ, justify your blessings with sunita के नाम से है। लेकिन अगर आप Live Life Easy के नाम से भी सर्च करेंगे तो एफबी पर वो पेज मिल जाएगा। तो जी वहाँ पर मैं ये पोस्ट करती थी और आप लोगों को बहुत पसंद भी आती थी। लेकिन मैंने ना कभी ऐसे बना के, अ, कविता और लाइव किसी को सुनाई नहीं है, इवन वो वाली भी जिसने पढ़ ली पढ़ ली, मैं बोल के आज तक मैंने किसी को नहीं सुनाई। अब आज जहाँ प्रशिक्षण था वहाँ पर ये था कि मुझे जिम्मेदारी सौंपी गई कि उम्मीद थी उन्हें कि मैम कुछ अच्छा लिख के लाएंगी प्रशिक्षण पर अपने विचार या कह लीजिए उसकी समरी, आभार व्यक्त करते हुए जो भी अच्छी अच्छी सी बातें उनके बारे में कुछ अच्छा सा मतलब बोलना था कि प्रशिक्षण के बारे में क्या क्या हुआ, अच्छा हुआ बुरा हुआ, जो भी ऐसे था, तो अच्छा ही हुआ था खैर। तो वो मैंने फिर बजाय स्पीच की फॉर्म में लिखने के मैंने उसको थोड़ा सा ऐसा किया कि, अ, गाने वाली वो तो नहीं बनी थी, काफ़ी मिल गए थे, लेकिन जिस तरीके की मेरी होती हैं पोइट्री आपने पढ़ी है उस तरीके की थी। तो मैंने एक चांस लिया कि ठीक है चलो कुछ बनाते हैं। तो दस पंद्रह मिनट में मैंने जितनी देर थोड़ा सा ब्रेक व्रेक सा होता है उस टाइम पे मैंने फटाफट से वो बनाई और फिर वो मैंने आज पहली बार खड़े होके सबके सामने <laughs> सुनाई और माइक नहीं लिया था, लेकिन, अ, बहुत घबराहट हो रही थी सच में। एक मैं इसलिए भी शेयर कर रही हूँ क्योंकि एक मैम का आया था यहाँ पर क्वेश्चन कि मैं अच्छे से सब कुछ बोल लेती हूँ वैसे क्लास में ऐसे वैसे, लेकिन, अ, जब ट्रेनिंग्स में जाते हैं या कहीं पर भी, मतलब आप जो इस जॉब में नहीं है लेकिन सेमिनार्स होते हैं जहाँ आपको मतलब पब्लिक अपीयरेंस देना है, पब्लिक के सामने बोलना है, तो वहाँ पर कि मुझे सब कुछ आते हुए भी मैं भूल जाती हूँ। तो उनका प्रश्न था तो मुझे अपनी स्थिति याद आई कि अरे मैं इन्हें क्या सलाह दूँ, ऐसा तो होता ही है, मतलब मैं भी इतनी कंफर्टेबल नहीं हूँ कि जाके मंच पे कुछ भी बोलना एकदम से स्टार्ट कर दूँ, मुझे नहीं है मतलब प्रैक्टिस, कभी बोला नहीं शायद इसलिए। तो जी मैंने बोला वहाँ पर और सबको खैर कविता बहुत पसंद आई। मैंने इंस्टाग्राम पे शेयर की है, अगर आप सुनना चाहें उसको, जो इस विभाग से जुड़े हुए हैं उनको तो समझ में भी आ जाएगी उसकी एक एक लाइन, लेकिन बाकी को भी उसका थोड़ा बहुत भाव समझ में ऐसा नहीं आ जाएगा, है ना। तो वो इंस्टाग्राम पे मैंने फिर इसी वजह से अपलोड कर दी थी। तो आप चाहें तो वहाँ पर जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना मुझे, क्योंकि जो चीज़ें मैं यहाँ शेयर नहीं करती यूट्यूब पर वो वहाँ अपलोड करती रहती हूँ बीच बीच में। तो जी बहुत तारीफ़ तो हुई, वो तो बात हो गई, लेकिन मैं अपना बताऊँ, अपना पर्सनल, कि मैंने ये सोच के बोला कि जैसे मैं आपके सामने बोलती हूँ यहाँ पर फ़ोन को देख के, वैसे मैं सोच लूँगी कि मैं फ़ोन पे बोल रही हूँ और बोल दूँगी, ये सोच के करा था। लेकिन ये सोचने के बाद भी मेरे गाल ना ऐसे गर्म हो गए थे, पता नहीं क्यों, घबराहट की ये कौन सी फॉर्म थी। तो मुझे बड़ा मतलब खुशी भी हो रही थी कि फाइनली मैंने बोल दी। दो चीज़ें थी कि पूरे दिन का लास्ट डे का वो देना था प्रतिवेदन, जो पूरे दिन की रिपोर्ट होती है वो बना के, तो सबको ये टाइम मिलता है कि वो आज सुने और अगले दिन बना के लाएं, जिसको भी ये ड्यूटी दी जाती है। लेकिन अब मेरा ऐसा था कि फोर्थ डे है तो अभी इसे सुनते रहो और साथ साथ बनाते रहो, एंड टाइम पे लास्ट में तुम लोग सबमिट कर देना आप। तो वो दो चीज़ें मुझे बनानी थी, तो जी इन दोनों मैंने अच्छे सबमिट कर दी और मैं <laughs> आज मुझे अच्छा लग रहा है, मतलब एक नई चीज़ सी कर ली, ऐसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। वरना मैं इतने सालों में मैं मंच पे खड़े होके मैंने कभी कुछ वहाँ नहीं बोला, मतलब अंदर से ही मन नहीं हुआ या कुछ भी कह लो, झिझक थी, मैंने नहीं बोला, लेकिन आज मैंने बोला तो मुझे अच्छा लगा। हम्म तो ये थी सहेलियों वाली बातें जो मुझे शेयर करनी थी। अब बात करते हैं आपके क्वेश्चन आंसर की। तो चलो, मैंने स्क्रीनशॉट लिए हुए हैं, मैं पढ़ती हूँ। अच्छा, इनमें सारे रिसेंट ही हैं, अगर कोई पिछले वाले का मिस हो गया हो तो उसके लिए मैं पहले ही क्षमा मांग लूँ। और एक दूसरा तरीका ये भी है, एक मैम से मुझे ये समझ में आया कि ये एक तरीका हो सकता है, उनका का बेटा जो है वो राइटिंग करने में राजी नहीं होता, लिखने को राजी नहीं होता। उन्होंने सेम कमेंट सेम क्वेश्चन शायद पांच बार उन्होंने अलग अलग वीडियो पर उन्होंने डाला, बजाय ये करने के कि हाँ आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, ये ना लिख के उन्होंने वो क्वेश्चन ही बार बार डालती रही हैं। तो मुझे वो क्वेश्चन देखो, अब मैंने फ़ोन उठाया भी नहीं है और मुझे मुंह ज़बानी याद हो गया कि हाँ एक सब्सक्राइबर ने ये चीज़ पूछी हुई है। तो जिन लोगों के अनफॉर्चुनेटली मिस हो जाते हैं ना, उनके लिए ये बढ़िया है कि अगर छोटा सा क्वेश्चन है तो बजाय अगर वो मिस हो गया तो ये लिखने के कि आपने मेरे क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया, और फिर मैं ढूंढती हूँ तो कई बार मिलता भी नहीं है, तो और मेरा टाइम भी अलग से फिर मुझे देना पड़ता है, वो भी कई बार अरेंज ही नहीं हो पाता, ये चक्कर भी है। तो अच्छा रहेगा कि अगर आपका क्वेश्चन था और मतलब आप जेन्युइनली चाहते हैं कि मैं उस पर कुछ बात करूं जो भी मेरी समझ में आ रहा है, तो अगर मैं नहीं दे पा रही हूँ, मिस हो गया है, तो आप उस क्वेश्चन को दोबारा रिपीट करते रहा करिए, तो ऐसा नहीं है फिर मुझे याद हो जाता है दो तीन बार अगर सेम चीज़ आती है, है ना, तो आप ये कर सकते हो। तो चलो अभी इंट्रो इसका बहुत लंबा हो गया, फटाफट से क्वेश्चन शुरू करते हैं।
आज के जब मैंने मतलब कल के वीडियो में ये बात बोली कि जो लोग आपकी मानसिक शांति की बैंड बजाते हैं उनको अपने से दूर रखना, उनके लिए एक फर्म बाउंड्रीज क्रिएट करना, ये असली सेल्फ लव है। तो सरप्राइजिंगली और दुख भी बहुत हुआ, इसमें जो निकल के आए क्वेश्चंस, मैंने नहीं सोचा था कि इस पे ऐसा रिस्पॉन्स आएगा, लेकिन जो आया वो ये आया कि ज़्यादातर की लाइफ में जिन्होंने क्वेश्चन भेजे हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ बस, जो मतलब सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं वो उनके अपने हस्बैंड ही हैं। और अब वो प्रश्न पूछ रही हैं कि अगर ऐसा हस्बैंड ही हो तो क्या करें। एंड I was puzzled, मुझे कोई अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि अगर इतने साल हो गए हमारी शादी को, अगर कभी इनके साथ भी कोई बात ऐसी हो जाती है जिस पे हमारा मतभेद हो जाता है, हम अग्री नहीं कर पाते सेम पॉइंट पे, तो मुझे नहीं समझ में आता कि अब इस सिचुएशन को कैसे डील करूं, क्योंकि अपने आप को भी मारना बहुत मुश्किल हो जाता है, और अगर इन्होंने मना कर दिया तो इनको मैं कन्विंस करूं अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाने के लिए, वो भी मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम हो जाता है। तो मुझे खुद नहीं समझ में आता उस टाइम पे क्या करें जब आपका इशू आपके हस्बैंड के साथ ही हो किसी बात पे, चाहे वो छोटा सा ही हो, है ना। तो इसमें तो कोई सटीक देखो मैं नहीं दे पाऊंगी कि अगर हस्बैंड ही हो ऐसा हो तो आप क्या करें, लेकिन अब की बार जो क्वेश्चन आए हैं ना, आप पढ़ के देखना मेरी लास्ट वाली वीडियो एक बार खोल के, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आए हैं, ऐसे ऐसे कमेंट आए हैं कि जिन पर ये विश्वास करना मुश्किल हो रहा है मेरे लिए कि लोग सच में ऐसी परिस्थितियों में भी रह रही हैं औरतें, मतलब औरतें ही कहूँगी मैं तो, औरतों के ही हैं, इतनी विषम परिस्थितियों में भी वो अपनी शादी में बनी हुई हैं। भाई सब्र को उनके मैं मतलब इमेजिन भी नहीं कर सकती कि इतना सब्र भी होता है औरतों में। मुझे लगता था कि होता है और होता भी है सच में, लेकिन इतना। अब आप एक क्वेश्चन सुनो, ये वाला तो मतलब फिर भी ऑन एन एवरेज है कि ये तो कंडीशन कहीं ना कहीं मैं कहूँ कुछ हद तक मेरे साथ भी हो चुकी कि इन्होंने अपना घर बनाया, पाई पाई जोड़ के ही बनता, घर आसानी से तो बनता नहीं, घर बनाया, अलग रहने लगी, लेकिन हस्बैंड जो थे उनका माता पिता की तरफ झुकाव था, तो इन्होंने नहीं बनने के बावजूद भी हस्बैंड का मन रखने के लिए अपने सास ससुर के साथ आना जाना रखा, सब कुछ है। लेकिन इनकी जो सासू माँ है उनका इनका कहना है कि वो अपने बेटे को भड़काती हैं, और अब परिस्थिति ये आ गई है कि वो अपने बेटे को तो पूछती हैं, लेकिन इनको ऐसे हो जाती है कि ये है ही नहीं, है ना, इनसे कोई मतलब नहीं है कि अब इनको ऑब्वियसली मतलब फील फीलिंग मतलब जैसे होता है ना लेफ्ट छोड़ दिया हमें, वो वाली फीलिंग आती है। और दूसरी चीज़ कि जिसके साथ आपकी लाइफ जुड़ी हुई है उसको पूरा मतलब अटेंड भी कर रही हैं और आपके खिलाफ भी करने की कोशिश कर रही हैं, वो सबसे गंदी चीज़ जो है इसमें सिचुएशन में। तो इनको जो है वो ऐसा फील होता है कि मतलब निगलेक्टेड सा कि मुझे छोड़ दिया है। अब इसका बहुत सुंदर और सुलझी हुई जो जवाब थे वो मेरे साथियों ने पहले ही दे दिए और सेम मैं उनसे सहमत हूँ कि आप उस चक्कर में अब मत पड़ो कि इन्होंने मुझे छोड़ दिया या कुछ और। आपकी फाइनली अपनी गृहस्थी है और आप अपने बच्चों पे और अपने पे ध्यान दो। फिलहाल हस्बैंड आधे आधे इधर उधर हो रहे हैं, लेकिन इन फ्यूचर हो जाएगा सेटलमेंट उनका किसी एक तरफ। उनकी प्रायोरिटी आप ही रहोगे, आप और आपके बच्चे माँ बाप एक टाइम तक ही रहेंगे, उनके व्यवहार में बदलाव आएगा और वो आपका भी ध्यान रखेंगे जितना उनका रखते हैं। लेकिन फ़िलहाल जो आपका टाइम चल रहा है क्रूशल, उसमें यही है कि आपको उस तरफ ध्यान ना दे के कि मुझे नहीं पूछ रहे तो आप भी मत मतलब इंटरेस्ट रखो उतना। भाई मतलब मान लीजिए हम कितने लोगों को जानते हैं जिन्हें हम फैमिली या रिश्तेदार कह सकते हैं, सौ, जिनसे कुछ हमें उम्मीद रहती है, कुछ उन्हें हमसे उम्मीद रहती है। मुझे लगता है हर एक की लाइफ में लगभग अगर वो गिनने बैठे ना, सौ लोग ऐसे बैठेंगे, चाहे दूर पास के आप कितने रिलेशन दोस्त वोस्त जोड़ लो, जिनसे आप कुछ उम्मीद रख सकते हो या जिनके निगलेक्ट करने से आपको फ़र्क पड़ेगा। तो उन्हीं में से एक मान लो उन्हें भी। ज़रूरी थोड़ी है कि हर कोई आपको इम्पोर्टेंस देगा तभी आप खुश रहोगे। आपको खुश रहने के लिए जान लो किसी की ज़रूरत नहीं होती, आप अपने आप में खुश रह सकते हो। और जितना लोग आपको निगलेक्ट कर रहे हैं, अगर आप अपने आप में खुश रहना सीख गए तो उनकी खुशी की जो बैंड बजती है ना, वो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। तो उसका बेस्ट तरीका यही है, कोई आप पे ध्यान नहीं दे रहा, आप उस पर ध्यान मत दो। यही है सही तरीका। आप अपने आप में और अपने बच्चों के साथ मस्त रहो, जब बदलेंगी परिस्थितियाँ बदल जाएंगी। तो ये तो हुआ जी पहला क्वेश्चन। अब चलते हैं दूसरे की तरफ। आता है फिर उसी से जुड़ा हुआ कि अगर toxic लोग ऐसे हों जिनसे आप बहुत प्यार करते हो और वो आपके अपने हों, तब क्या करें? I can't leave them और उनकी हरकतें प्यार करने वाली होती नहीं। फिर तो यही तो बात है, यही तो मुश्किल काम है। जिससे आप प्यार नहीं करते और वो आपका अपमान करता है तो आपको तो सेकंड लगेंगे, सेकंड का भी क्या कहूँ, नैनो सेकंड लगेंगे डिसीजन लेने में कि चल दफा हो यहाँ से। मुश्किल काम तो यही है कि जिनसे हम प्यार करते हैं, जिनसे हम इमोशनली जुड़े हुए हैं, जब वो आदमी दुख देता है तो अब क्या करें। मुश्किल तो वही है, आसान अगर हम उनसे प्यार ही नहीं करते तो, तो फिर फ़र्क ही नहीं पड़ता। कोई राह चलता हमें कुछ कह जाएगा तो हम सुन लेंगे, हम तो पलट के बोलेंगे ही ना उसको, या फिर ये कह के छोड़ देंगे कि क्या ही है, इसको क्या पता मैं क्या हूँ, जो कह रहा था अपने हिसाब से कह रहा था। दोनों ही सूरतों में आपको मेंटल स्ट्रेस नहीं हो रहा, लेकिन स्ट्रेस होता ही तभी है, आपके मेंटल पीस तक बात जाती तभी है जब आप उनको प्यार करते हैं और वो लोग आपके साथ गलत व्यवहार करते हैं। तो मेन यही है, वो मेंटल पीस मेंटेन करना ही चैलेंज है। तो आपको बाउंड्रीज क्रिएट करनी पड़ेंगी। बाउंड्रीज क्रिएट करने का यहाँ पर मतलब ये नहीं है कि उन्हें घर से बाहर निकाल दो या आप उनसे रिश्ता ख़त्म कर लो या घर छोड़ लो। बाउंड्रीज क्रिएट करना मतलब इतनी बात, इतनी इन्वॉल्वमेंट उनके साथ रखनी है कि उनके बिहेवियर से आपके दो तीन दिन ख़राब ना हो या उससे ज़्यादा भी हो जाते हैं। अगर उन्होंने कुछ कहा, आप उनसे जुड़े हुए हो, आपको ऑब्वियसली बुरा लगा, लेकिन उसके बाद आपको जल्दी रिकवर कर लेना है और ये प्रैक्टिस करते जानी है, क्योंकि आप उनसे रिश्ता नहीं तोड़ सकते तो और जो जिसकी फितरत होती है वो वैसा करेगा। ज़ुबान पे कंट्रोल नहीं होता, एक्शंस पे कंट्रोल नहीं होता बहुत सारे लोगों के, ज़्यादातर लोगों के, जब तक वो पर्पजली उसको नहीं रोकते। तो आप मेंटली प्रिपेयर्ड रहो कि वो ये करेंगे, क्योंकि आपने ये तो सोच लिया उनको छोड़ना नहीं है, तो वो करेंगे। आपको रिएक्शन कितना देना वो आपके हाथ में है। तो धीरे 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 ये करो कि भाई आज उन्होंने मेरे को एक बात बोली, मैं एक हफ्ते तक रोई, अगली बार बोलेंगे पाँच दिन रोऊँगी, उससे अगली बार बोलेंगे चार दिन, तीन दिन, दो दिन, एक दिन। उस स्टेज पे आपको पहुंचना है कि जब वो आपको परेशान करने के लिए कुछ करें या कहें तो आप एक कान से सुनें, दूसरे से निकाल दें, या फिर पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे में आप वापस अपने मोड में आ जाएं, बिजी हो जाएं, अपने कामों में लग जाएं। जब आप यकीन मानो, जब आप रिएक्शन देना बंद कर दोगे, जब आप पे असर होना बंद हो जाएगा, उनके एक्शन का कोई मोल नहीं रहेगा। थक लेंगे वो कि भैया ये तो, चाहे वो ढीठ बोलें या ये तो बेशरम है या इसे तो फ़र्क ही नहीं पड़ता, चाहे वो ये शब्द यूज़ कर लें, लेकिन वो आप पक्के रहो कि भैया ठीक है, मुझे नहीं फ़र्क डालना, आपको जो करना है करो, जो कहना है कहो, मैं रिएक्शन दे ही नहीं रही, मैं तो अपने कामों में मस्त हूँ, आपको बैठना नहीं खाली, काम करो, मस्त रहो, खुश रहो, ज़बरदस्ती खुश होके दिखाओ उनके सामने, लेकिन नहीं छोड़ना मत छोड़ो, हर कोई रिश्ता छोड़ने वाला होता भी नहीं, पर उन्हें ये मत दिखाओ कि वो परेशान कर रहे हैं और आप परेशान हो रहे हो। ये करके देखो ना, परेशान करने में मज़ा ही नहीं आने का जब आप परेशान होगे नहीं, वो हार मान के बैठ जाएंगे, कोई दूसरा शिकार ढूंढेंगे जो परेशान हो जाए। एक ये बड़ा अजीबो गरीब सा आया था कि इनके ससुर toxic हैं और इनके ससुर ने इन्हें कैसे परेशान किया हुआ है। मैं आपको बताऊं, उनके पति को पूरे रिश्तेदारी में सब जगह ये बोला हुआ है कि इनका चक्कर चल रहा है। <laughs> और एक बार बता रही हैं कि जब बर्तन धो रही थी ये किचन में, तो उन्होंने किचन में करंट लगा दिया, किचन में, तो उन्हें लगा, और जी छत पे बाउंड्री करा दी है, जालियां लगवा दी हैं, और बच्चे हैं उनके, और एक छोटी बेबी तो पाँच महीने की ही है। जब ये हालात हैं घर के, अब इसका भी जवाब जो है हमारे साथियों ने दिया कि भैया तुम यहाँ पे रह क्यों रही हो और इतने बुरे व्यवहार के साथ में, निकलो यहाँ से, ये भी चीज़ आती है। और एक और है, शायद उसमें ये दिए थे, लेकिन सबका यही मानना है कि ऐसे में कैसे कोई रहे। अब हस्बैंड जो है वो इसमें न्यूट्रल है, ना वो उन्हें कुछ कह रहे ना इन्हें कुछ कह रहे।
यहाँ काम तो मेन देखो हस्बैंड के स्टैंड लेने का, लेकिन आप उनसे ज़बरदस्ती तो स्टैंड दिलवा नहीं सकते। आपका क्या है मेन इशू देखो करंट वगैरह का तो आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि आपकी दिक्कत आपको इससे ज़्यादा हो सकती है है ना। थोड़ा सा अलर्ट होके काम करो, देख लो, जब पता है आदत है ऐसी आदमी की तो कोई कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रखी, और अगर ये ज़्यादा करें तो आपको कानूनी स्टेप भी लेना चाहिए, क्योंकि भैया आपको चोट पहुंचाने का प्रयास है ये पर्पजली, तो ये अपराध है, है ना। आप अपनी जान पे रिस्क कैसे ले सकते हो, छोटे छोटे बच्चे हैं आपके। दूसरी चीज़ क्या है जो आपको मेन चिंता सता रही है कि एलिगेशन लगा रखा है कि करेक्टरलेस है, चली जाएगी, ये है वो है, उसका देखो मैं ये पर्सनली बोलूँ, अगर कोई मेरे ऊपर भी लगाए ना एलिगेशन, कोई भी मेरे घर का या बाहर का, कि हाँ sunita जो है वो कैरेक्टर से सही नहीं है, गलत है, ठीक है, उसने कह दिया, मुझे परेशान होने की क्या ज़रूरत है अगर मैं नहीं हूँ तो। उसने खूब बदनाम कर लिया, मान लीजिए मैंने अपोज नहीं किया, दस दिन बारह दिन पंद्रह दिन इधर उधर लोगों के थ्रू बातें फैल गई और एक कंडीशन ऐसी आ गई कि शायद मोहल्ले में सबको ये लगने लगा, रिश्तेदारी में सबको लगने लगा कि सब एक ही बात बोल रहे हैं, वो अपोज भी नहीं कर रही, हो सकता है ऐसा कुछ हो। एक कंडीशन ऐसी आ जाती है जब आप खुल के विरोध नहीं करोगे इस चीज़ का, नहीं बोलोगे हर जगह कि नहीं ऐसा नहीं है, लेकिन एक जो शुरुआत में जब ये बातें उड़ती हैं ना तो आपकी बात इतनी हल्की लगाई देती है कि जब आप कहोगे भी ना कि ऐसा नहीं है तो लोगों को ये लगता है कि कोई क्यों कहेगा कि ऐसा है, यही कहेगा, उस टाइम पे कुछ कहना बनता भी नहीं है। लेकिन इस समस्या का जो सबसे बड़ा हल होता है ना, ये कंडीशन मेरे साथ शादी से पहले हुई थी जॉब में, कि मतलब इस तरीके की बातें उड़ा दी गई थी कि हाँ ऐसी है वैसी है, और मैं किसी से बात नहीं करती थी उस टाइम पे, मतलब मुझे समझ ही नहीं आता था बात क्या करूँ, और सब लोग बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े थे मुझसे, तो मुझे नहीं समझ में आता था कि क्या बात करूँ। तो एक टाइम आ-, आया था ऐसा कि इमेज ऐसी बन गई थी कि मतलब हाँ कि कैरेक्टर से ठीक नहीं है या पता नहीं घमंडी है, ये वो, बहुत सारी ऐसी बातें जो मेरे बारे में मैं कह सकती हूँ कि सच नहीं थी, उड़ गई, ठीक है। मैंने ना किसी को हाँ कहा ना किसी को ना कहा कि मैं ऐसी नहीं हुई है वो, मुझे क्या ज़रूरत पड़ी है प्रूव करने की, मैंने अपने मन में ये सोचा। और किस किस को क्या क्या जाके बताऊँ, एक एक आदमी को आप बताओगे जब पब्लिक में बात ऐसे उड़ने लगे, उल्टी सीधी या सच्ची जो भी है, आप उसको रोक नहीं सकते, ठीक है। लेकिन इसका इलाज कब होता है, थोड़े टाइम जब बीत जाता है तब। आप सही हो, जो बात उड़ी थी उसमें कोई सच्चाई नहीं है, अगर सच्चाई है तो अलग कंडीशन होती है, लेकिन अगर कोई बेसिर पैर की बात उड़ी है आप बिल्कुल ठीक हो, आप दो बच्चों की माँ हैं, आप अपना घर संभाल रही हैं, साफ़ सुथरा आपका मतलब जो भी कैरेक्टर है सब कुछ सही है जैसा नॉर्मली औरतों का होना चाहिए भी और होता भी है, लेकिन फिर भी आपके ऊपर एलिगेशन लग रहे हैं, तो उसमें आपको कुछ नहीं करना है। एक्चुअली आपको सिंपली अपनी लाइफ जीते रहना है, ऐसे ही रहना है। कुछ देर के लिए, कुछ महीनों के लिए मैं कहूँ कि आप ये रहोगे कि हाँ भाई लोग शायद मेरे बारे में ऐसा सोच रहे हैं, तो let them think. लेकिन जब कुछ टाइम बीत जाता है ना, इसमें इसका इलाज तभी होता है जब कुछ टाइम मतलब महीने, साल, दो साल जब बीत जाते हैं और आप बिल्कुल राइट ट्रैक पे चलते जाते हो, तो जो लोग बात कर रहे थे या जिन्हें बातें बताई गई, तो जो आदमी शुरू करता है ना बातें, फिर निगाहें उठती हैं उसकी तरफ कि यार इसने जो है इस बंदे के बारे में गलत सलत बोला, लेकिन इतने टाइम से तो हम भी देख रहे हैं, वो तो ऐसा है नहीं। लेकिन इस चीज़ में कहना चाहिए इज्जत आपकी ख़राब कोई कर देगा, उसे लगेंगे दो दिन और बात फिर उड़ जाती है। लेकिन आपको अपनी बनी बनाई इज्जत को ही दोबारा बनाने में लग जाते हैं दो चार छः महीने। लेकिन ऐसा नहीं है, जब आप ठीक हो तो ये चीज़ आएगी, वापस आएगी आपकी रेपुटेशन। आप असल में जो हो एंड में मतलब कहना चाहिए सब कुछ ठीक हो जाता है। तो वही बात है इमेज का भी, अगर आप ठीक हो तो आपकी असली इमेज जो है वो टाइम के साथ लोगों के सामने आती है, लोग मानते हैं। ये तो हुई ससुर की कि वो लगा रहे हैं कैरेक्टर पे एलिगेशन। इसी तरीके का एक क्वेश्चन आया था कि उसमें उनकी सास और जेठानी वो उनकी बुराइयां करती हैं रिश्तेदारों में, और सास जो है वो सारा काम इनके करने के बावजूद भी यही कहती है कि मैं करती हूँ, मैं लगी रहती हूँ एंड ऑल that. ऐसा एक बार पहले भी आया था, तब भी मैंने यही जवाब दिया था कि या तो अगर आपको इतना बुरा लग रहा है तो आप उनसे काम जो है जब कोई है ना तब भी करवा ही लिया करो। जब आदमी गा रहा है मैं कर रहा हूँ मैं कर रहा हूँ तो भाई तू कर ही ले, एक तो ये वाली बात हो सकती है। लेकिन अगर सिर्फ इतना है कि लोग मुझे कह रहे हैं, मतलब लोग मेरे बारे में ऐसा सोच रहे होंगे कि मैं काम नहीं करती, मेरी सास काम करती है, आपको सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। आप इतना काम अपना बढ़िया ढंग से करके दिखाओ और लंबे टाइम तक करो कि जब आपकी सास या जेठानी अगर किसी के सामने जाके कहेंगी भी ना कि भाई मेरी बहू तो ये है या वो है, काम नहीं करती या मैं ही करती रहती हूँ, अंधा कोई नहीं है, सामने मुंह पे कोई कहे ना कहे, लेकिन दिखाई सबको देता है कि यार ये कितना काम करती है और कितना नहीं, है ना। और रही बात ये कि आपके घर पे कोई आ रहा है तब वो उन्हें दिखाने के लिए काम करने लगे, आप करने ही मत दो उस टाइम पे, आप आगे आगे कर दो काम, या फिर ये है कि बनाओ फिर बना लेने दो, साथ में लगे रहो, बातों बातों में कह दो कि अरे मम्मी जी रोज ही मैं बनाती हूँ, आज नहीं बनाऊंगी क्या, इस तरीके से बतेरी चीज़ें होती है कहने की। लेकिन अपनी इमेज को लेके मुझे लगता है कि अगर हम सही हैं तो मुझे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं होती। व्यक्ति की असलियत आज नहीं तो कल सामने आती ही है। कोई किसी की छवि को थोड़े दिनों के लिए धूमिल कर सकता है, लेकिन किसी की छवि को बदल नहीं सकता।
समझ रहे हो? ये मेरा अटल विश्वास है। तो छवि जो है वो आपके कर्मों से बनती है। आप जैसे कर्म करोगे वो उसी हिसाब की बनेगी, केवल कहने से नहीं बनती। अगर मैं कहती रहूँ कि मैं सच्ची हूँ, मैं सच्ची हूँ, लेकिन हरकतें मेरी झूठ वाली हो रही हैं, कह कुछ रही हूँ, कर कुछ रही हूँ, तो मैं कितना ही कह लूँ मैं सच्ची हूँ, लेकिन लोगों को अंदर से पता रहेगा कि भाई झूठी है ये, ये गाने गाती है फालतू के और ये है झूठी। ये बात होती है। ऐसे कैरेक्टरलेस का है। मैं कितने ही कहती रहूँ मैं पतिव्रता हूँ, मैं पवित्र हूँ, मैं बहुत काम करती हूँ घर में, या मैं कुछ भी हूँ, लेकिन अगर मेरे एक्शन इससे अपोजिट हैं तो मैं कितना भी कह लूँ वो अपोजिट वाली इमेज लोगों को पता चलती है, लोग मानते हैं, भले वो आपके मुंह पे कहें ना कहें। तो इमेज को लेके आपको चिंता करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपको चिंता करनी चाहिए अपने कामों की, अपने कर्मों की, कि एक्चुअल में आप क्या कर रहे हो। बस वो सही रहेगा तो इमेज अपने आप सही बनेगी। कोई कितना ही भौंक रहा है, कहना चाहिए भौंकने दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। एक आया जी सेल्फ लव के बारे में, इसी पे से ही आज बातें सारी निकलती चली जा रही हैं। इसमें ये था कि इनकी देवरानी जेठानी की आपस में बनी नहीं, कुछ बात हो गई, फिर कुछ दिन बाद लगा कि चलो सब सही हो रहा है, फिर ये सही हो गई, फिर इन्हें लगा कि अब ठीक है सब कुछ, गुस्से में बोल दिया होगा। अब इनकी परेशानी क्या है जी, वो चौक के बीच में दीवार डाल रहे हैं और मुझे बुरा लग रहा है। क्यों बुरा लग रहा है यार? देवरानी जेठानी ये वो, अल्टीमेटली अगर साथ रह रहे हैं, मुझे तो यही लगता है परिवार है इसलिए कि एक दूसरे का सुख दुख में साथ दें, एक दूसरे की खुशी में खुश हों, कोई बीमार पड़ जाए उसका ध्यान रखें, कोई दुखी हो तो उसे संभाल लें, किसी को सहारे की ज़रूरत हो तो उसे दे दें। परिवार इसलिए होता है, इसलिए नहीं होता कि एक दूसरे को देखें, भुने और किलसें। अगर आपका सब कुछ सही चल रहा है तो बेशक आप साथ में रहो, मत खींचने दो दीवार। लेकिन जब पहले ही खटरा पटरा चल रही है इतनी, तो क्या ज़रूरत पड़ी है दीवार खींच रही है, खींचने दो, तुम्हें क्या ही फ़र्क पड़ रहा है। या तो ऐसा हो कि भाई बिल्कुल बहनों जैसा रिश्ता था, एक थाली में खाना खाते थे, साथ जाते थे, ये वो, जब है ही नहीं कुछ तो दीवार खींचे या कुछ हो, ठीक है, अलग अलग रहो, खुश रहो, शायद नमस्ते तक बनी रहेगी, लेकिन साथ में रह के दीवार ना खींचे और शक्ल भी ना देखो और सामने से निकल जाओ, कोई नमस्ते भी ना कर रहा हो, उस कंडीशन में जाने से तो अच्छा ठीक है थोड़ा सा दूरी पर रह लो, लेकिन खुश रहो आप भी वो भी। तो इसमें कोई चिंता करने की बात नहीं है, नॉर्मल रहो, अपने परिवार में खुश रहो। इतनी फालतू की स्ट्रेस लेने की ना हमारे पास कहना चाहिए गुंजाइश नहीं होती औरतों के। हमारी जो मुद्दे की बातें होती है ना वही इतनी सारी होती हैं कि ऐसी काफ़ी चीज़ों को let it be कर दिया करो, छोड़ दिया करो यार, वरना मुश्किल हो जाता है हैंडल करना। एक आया है कि मैं आज इसी सिचुएशन में थी, लेकिन क्या करें जब फोर्स किया जाए उनके साथ ही बोलने को जो toxic हो। देखो इसका एक funny ट्रीटमेंट देती हूँ मैं तो ऐसी सिचुएशन में अगर कोई बंदा मेरी बेइज्जती करता है टोंट मारता है किसी भी तरीके से कि अब ऐसी वाइब्स क्रिएट कर देता है कि उसके पास आसपास होने से मैं कंफर्टेबल नहीं रहती। और भगवान ना करे, लेकिन अगर मेरा बंदा बोले कि भाई तुझे इससे बात करनी तो है, रिश्ता तो रखना पड़ेगा, बोलना तो है ही, ठीक है, ऐसी कंडीशंस आई भी है, बहुत ज़्यादा फोर्सफुली नहीं आई, लेकिन आई हैं कि मेरा मन नहीं है दो पैसे का भी बात करने का और मुझे करनी पड़ी इसीलिए कि भाई रिश्तेदारी है या जो कुछ भी है। तो उसमें क्या होता है कि उसके देखो दो तरीके हैं। पहला तरीका देखो ये हो सकता है कि आप उससे बस लिमिटेड बातें करो, वो भले आपको एक पैराग्राफ का कुछ बोले, आप उसका दो शब्द में उत्तर दे दो बस। तो थोड़ी भी उसमें सेल्फ रिस्पेक्ट होगी तो वो धीरे धीरे जो है हो जाएगा कम। आपकी सुनने की क्षमता थोड़ी सी ज़्यादा होनी चाहिए। अगर वो नहीं है सुनने की क्षमता ज़्यादा, जो मेरी भी नहीं है, तो एक funny इसका मैंने फिर इलाज निकाला कि मुझे सुनने की क्षमता नहीं है लेकिन मैं बोल अच्छा सकती हूँ। तो अगर कोई सामने वाला आपको अपनी बातों से चोट पहुँचा रहा है तो आपका मुंह किसने पकड़ा है, ये होता है। आप भी शुरू हो जाओ, उस लेवल तक मत गिरो, कोई गिर भी नहीं सकता। आप जो कहते हैं ना कि मुझे तेरे से लड़ने के लिए तुझ तक गिरना पड़ा, कोई किसी के लेवल तक गिर नहीं सकता। ये अपने ही दिमाग होता है, आप कितना नीचे तक जा सकते हो लड़ाई में या एक दूसरे की बुराई करने में या किसी को नुकसान पहुंचाने में, आप किस हद तक जाओगे ये कम्प्लीटली आपका नेचर है, कोई किसी को फोर्स नहीं कर सकता, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि अगर आप दो ही तरीके हैं, या तो उनकी बातें सुन लो और कम से कम जवाब दो, और आपके बस की सुनना नहीं है और फोर्स किया जा रहा है कि जी बात करो बात करो बात करो, तो ऐसी बात करो कि बात खत्म हो जाए। <laughs> तो जिस टोन में वो बोल रहा है उसी टोन में फिर आप बात करना शुरू कर दो उसके साथ, तो या तो ले लेगा उस कन्वर्सेशन को वो बंदा, या फिर समझ जाएगा कि भैया यहाँ से पलटवार हो रहा है, अपने आप पैर खींच लेगा। फिर किस मुंह से कहेंगे कि बात करो कि मैं तो कर रही थी बात, वही नहीं कर रहे या वही नहीं कर रही, बात खत्म। तो ये है सिचुएशन का हल तो है। अब आप देखिए कि आपकी सिचुएशन में क्या परफेक्ट बैठता है, बस प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एक आता है कि घर के किसी नज़दीकी पर्सन ने एक साल पहले तकलीफ़ दी थी, लेकिन वो बात दिमाग से जाती ही नहीं। इतना मेंटली डिस्टर्ब हो जाने के बाद नींद जैसे गायब सी हो गई है, आंखें बंद करते हैं, ओवर थिंकिंग स्टार्ट हो जाती है और नींद पूरी ना होने से फिजिकल प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो गई, जैसे डायबिटीज़। <clears throat> तो अपना स्वास्थ्य कैसे ठीक रखें, आपके अगले व्लॉग में इसका सोल्यूशन बताना ज़रूर से। दिक्कत क्या समझ में आई यहाँ पर, जो मुझे समझ में आई है कि किसी ने बात कही थी और एक साल पहले कही थी, ये उसे लेके इतने डिस्टर्ब है कि इन्होंने अपनी हेल्थ की बैंड बजा ली, इन्हें दिख रहा है उसके बाद। अब देखो, एक साल पहले किसी ने वो बात कही, ये बात पहले भी आई थी कि वो जो बात जिसको आप लेके बैठे हो, आपने अपना पहले दिमागी शांति खराब करी, उसके बाद शारीरिक शांति भी खराब कर ली, और जो वो बात कह के गया होगा, आप उसके पॉइंट ऑफ व्यू से सोच के देखो, अगर उसको ये पता ही, एक मतलब दो कंडीशन हो सकती हैं, उसको अंदाज़ा है कि उसकी बोली हुई बात से आप अभी तक परेशान हो, तो उसको क्या फीलिंग आएगी, वो गिल्ट में जाएगा, गिल्ट में जाता तो वो अब तक माफ़ी मांग लेता, वो कितना खुश होगा कि देखा एक साल पहले इसको एक बात बोली थी, अब तक पड़ी है, बिस्तर पकड़ लिया। और दूसरी कंडीशन में अगर उसको अंदाज़ा ही नहीं है कि आप इतने परेशान हो, तो तो भाई बिल्कुल ही आपकी मट्टी खराब <laughs> कहने वाली स्थिति है कि आप किसी बात को सोचे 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 सोच के अपनी सेहत खराब कर ली, अपने मानसिक सुख खराब कर लिया, उसके चक्कर में फैमिली भी डिस्टर्ब हो रही होगी और अगले को पता ही नहीं कि उसने कौन सा बम फोड़ के वो आया है। दोनों ही कंडीशन में ये बिल्कुल निरर्थक बात है कि किसी की एक साल पहले कही गई बात को, किए गई कोई गलती को, जिसके लिए वो शर्मिंदा भी नहीं है, आप उसके लिए अभी तक इतना सोच रहे हो कि मुझे कह दिया, मुझे कह दिया। अरे भैया कह दिया और वो चला गया कह के, उसको फ़र्क नहीं पड़ रहा, और अगर उसे फ़र्क पड़ता तो वो ऐसी बुरी बात आपको बोलता ही नहीं। ठीक है, तो आप जितना दुखी हो रही हैं, जितना परेशान हो रही हैं, आप कहीं ना कहीं उसको सुख दे रही हैं। वो खुश ही होगा जो आपको एक बार दुखी करने के लिए एक बात बोल सकता है। अब आप उसके बिना बोले इतना दुखी हैं तो सोचिए, तो अब आप देख लो, आपको अपनी खुशी देखनी है या उन्हें और खुश करना है। अगर आपको अपनी खुशी देखनी है ना, आपको ओवर थिंकिंग है, मैंने ओवर थिंकिंग के ऊपर एक शॉर्ट्स बनाया था कि ओवर थिंकिंग से बचने का रामबाण तरीका है, फिजिकल एक्टिविटी में लग जाओ। तो शरीर में दर्द हो रहा है, कुछ हो रहा है, वो तो आपने अब नाश कर लिया तो थोड़ा टाइम लगेगा रिकवर होने में, लेकिन फिजिकल एक्टिविटी में कुछ नया सीखने में जुट जाओ, भले स्टार्टिंग के दिनों में कुछ समझ ना आए लेकिन लग जाओ, ताकि आप मेंटली फिजिकली बिजी हो जाओ और दो तीन महीनों में आप वापस से एक्टिव हो जाओगे, खुश रहने लगोगे। फिर आपको खुद गुस्सा आएगा कि मैंने उस एक साल को क्यों ख़राब करा उस छोटी सी बात के पीछे। निकल जाएगी वो बात, लेकिन तभी निकलेगी जब आप फिजिकली और मेंटली बिजी रहोगे और ये चीज़ याद रखोगे कि आपने अपने दिमाग में एक ऐसे आदमी को जगह दे रखी है जो वास्तव में आपका नुकसान कर रहा है, और आप उसमें क्रिएटिव थॉट्स भरने की बजाय उस बंदे के बारे में ही सोच रही हैं रिपीटेडली, मुझे ऐसा कह दिया, मुझे ऐसे कह दिया, मुझे ऐसे कह कह दिया, कह दिया। अगर उसको लगेगा गलत कहा है, वो माफ़ी मांगेगा, तब आप माफ़ कर देना बड़ा दिल करके, और अगर वो माफ़ी भी नहीं मांग रहा तो फिर आप बिल्कुल बेकार कर रही हैं अपना टाइम, एनर्जी, सब कुछ छोड़ दो।
कुछ क्रिएटिव ढूंढो आज से, अभी से, और उसको करना शुरू करो। जो भी आपको आता है बनाना, वो बनाओ। चाहे वो खाना हो, कपड़े हो, स्वेटर हो, कोई क्राफ्ट हो, कुछ भी हो, कुछ क्रिएटिव करो और निकल जाओ इस चीज़ से। उनका क्वेश्चन जिनका मुझे शुरू में ही याद था कि उनका थर्ड थर्ड का बच्चा है और वो लिखना पसंद नहीं करता तो उसको कैसे करें, है ना? देखो, इसके लिए ना आप चार पाँच चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। थर्ड क्लास का बच्चा है तो लेटर्स वगैरह वो लिखता है हुँ? केवल दिक्कत क्या है कि उसकी राइटिंग स्पीड बढ़ानी है आपको, उसे पसंद नहीं है लिखना। तो देखो, पसंद पे तो बच्चे की जाओ मत। मैं हालाँकि इस पर कई लोग असहमत हो जाएँगे, लेकिन मैं अभी भी यही मानती हूँ, बच्चा इस लायक नहीं होता कि वो अपने लिए सही गलत ढंग से चुन सके। उसको सिर्फ़ अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा ये पता होता है। कल को अगर उसे ये नहाना पसंद नहीं होगा, आप उसे नहलाओगी नहीं क्या? या उसे दांत मांजना पसंद ना आए कि मुझे तो ब्रश करना पसंद नहीं है तो आप उसे छोड़ दोगी क्या? वो कराते हो ना? या फिर वो खाना खाने पे अड़ जाए, मुझे तो रोटी खानी ही नहीं है, मुझे पसंद नहीं है, आप छोड़ दोगे क्या? बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ज़रूरी हैं, लेकिन बच्चे नहीं करते तो आपको ना किसी ना किसी तरीके से करानी होती है ना तो ये राइटिंग भी उसी तरीके से है। आप उसको ऑप्शन दो ही मत कि नहीं लिखने का ऑप्शन नहीं है, कि बेटा लिखना तो है, मैं तेरे साथ बैठ रही हूँ, बता क्या दिक्कत है, कहाँ परेशानी है, पेंसिल कंफर्टेबल नहीं लग रही, स्टूल नहीं है, लिखने की जगह मेज वेज सही नहीं है, तू मुझे दिक्कत बता, मैं करवाऊँगी काम। इतना काम है कि उसे बैठना तो है ही, उसे ये समझ में आ जाए कि मम्मी ने अगर कहा है करना है तो करना है, उसमें वो छूट नहीं देंगी। पहले तो ये स्ट्रिक्टनेस बढ़ाओ थोड़ी सी। दूसरी चीज़ है, अब उसकी स्पीड कैसे बढ़ाओ। कुछ बच्चे लिखते हैं लेकिन एक ही पैराग्राफ में बहुत बहुत देर लगा देते हैं। उसकी देखो सिंपल सी टेक्निक है, अभी आप उसको कहीं पे लिखा हुआ है और उसमें से उतारने का काम है ना, वो मत दो। या फिर किताब और कॉपी जो है वो ऐसे रख दी और उसके बाद फिर वो लिख रहा है, ठीक है, तो आप क्या करो, उसको वर्ड डिक्टेट करना शुरू करो। देख के ही लिख रहा है वो, लेकिन फिर भी आप वर्ड बोलते रहो। मान लीजिए हमें लिखवाना उसको Ram is a good boy, ठीक है, तो आप उसे बोल दो बेटा लिखो राम, कैपिटल में आर ए एम, चलो राम हो गया। अब इज़ लिखो आई एस, चलो इज़ हो गया। अब अ लिखो, फिर जी डबल ओ डी लिखो, जी तो जी डबल ओ डी एक साथ नहीं बोलना, जी जब वो जी लिख लेगा, ओ ओ जब वो दिख लेगा, फिर डी, चलो गुड हो गया। अब बॉय लिखो बी ओ वाई, जिस स्पीड से मैं बोल रही हूँ इसी स्पीड से आप बोलते जाओ और उसको लिखना है। तो उसका कई बार उसको किताब की तरफ देखना पड़ेगा, किताब की तरफ कई बार नहीं देखना पड़ेगा, लेकिन ये ट्रिक काम करते हैं क्योंकि आराध्या हमारी बहुत धीरे लिखती थी। तो ये चीज़ मैंने प्रैक्टिकली करी कि जब मुझे उसका क्वेश्चन आंसर एसएसटी वगैरह के थे लंबे, जब शुरू हुए थे फर्स्ट सेकंड क्लास में, तो वो नहीं लिख पाती थी, उसका काम भी अधूरा रह जाता था क्लास का भी। तो मैं उसको इसी तरीके से लेके बैठती थी और कुछ दिन मैंने ये चीज़ कराई और धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ गई थी। पहले आरोही के बराबर ही आ गई थी और कभी कभी तो वो आरोही से भी पहले लिख लिया करती थी, जबकि आरोही की राइटिंग स्पीड जो है वो काफ़ी अच्छी है, स्टार्टिंग से ही वो तेज़ लिखती है काफ़ी। तो ये चीज़ काम करती है, आप ट्राई करके देखना कि जो उसको लिखवाना है, आप word to word, letter to letter उसको बोलते जाओ और वो लिखता जाएगा, उसको रुकने मत दो बीच में। तो धीरे धीरे उसकी स्पीड बढ़ जाएगी हफ़्ते डेढ़ हफ़्ते में, या फ़र्क देखोगे, ठीक है। और ये मैंने बहुत दिन बाद दिया है, इसके लिए सॉरी, पर आपने अच्छा तरीका निकाला कि एक ही क्वेश्चन को बार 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 पोस्ट करते रहो तो उसका जवाब मिल ही जाएगा, इसमें नहीं तो अगले में, अगले में नहीं तो उससे अगले में, ठीक है। तो मैं बाकी को भी यही सजेस्ट फिर से करूँगी कि ऐसे कर लिया करो अगर कोई कमेंट मिस हो जाता है तो। अब एक और आया है, हार्ड टू बिलीव कि फर्म बाउंड्रीज कैसे बनाए। मेरी सास मुझे और मेरे हस्बैंड को एक रूम में रहने ही नहीं देती, हम अलग अलग रूम में रहते हैं। पूरा दिन मेरी सास मेरे हस्बैंड के रूम में रहती है, उनके बेड पे सोती है, और मेरे ससुर कभी भी मेरे रूम में आ जाते हैं। मैं भले ही सो रही हूँ, चाहे बच्चे को फीड करा रही हूँ, हस्बैंड का कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो वही करते हैं जो उनकी मम्मी बोलती हैं। और मेरी सास बहुत ही गंदा बोलती हैं, सोचती हैं, ना बात करो तो रूम में आके, किचन में आके जानबूझ के बात करेंगी और गंदा बोल के भाग जाती हैं। हस्बैंड सपोर्ट नहीं करते, कुछ बोलो तो सब एक हो जाते हैं, सास की साइड लेते हैं, जबकि मेरी सास ने अपनी सास को भी मारा है और अपने पति को आज भी मारती हैं। तो इसका भी जवाब सबने यही दिया था कि बहन रह क्यों रही हो, कैसे रह रही हो इसमें। तो मुझे भी यही लगता है कि यार कुछ कंडीशन ऐसी होती है जिसमें आप क्या ही सॉल्व कर लोगे, पूरे घर का ज्योग्राफिया बिगड़ा हुआ है इनका तो, तो आप तो बुरे फंसे कहना चाहिए इस घर में। तो और एक दूसरी चीज़ मुझे वो नहीं समझ में आई कि अगर अलग अलग सोते हैं, आपके पास बेबी भी है, तो ये चीज़ अब शुरू हुई है, स्टार्टिंग से नहीं थी, क्या हुआ था? मतलब बेबी है तो आप लोग साथ तो थे, लेकिन अब क्या ये नया इन्होंने निकाला है, तो वो भी मुझे थोड़ा समझने में दिक्कत आई। लेकिन जो कुछ अब है प्रेजेंट कंडीशन, ये बेयरेबल नहीं है, आपको कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए। अपने मैके वालों को बुलाओ, एक बार बैठ के बात करें सब, जो भी आपके घर में रिश्तेदार थोड़े बड़े हर एक परिवार में होते हैं जो बीच बचाव में इस तरीके की बातों में बैठ के बात करते हैं, तो आप एक बार कोशिश करो कि सब बैठ के बात करें। थोड़ा कलेश होगा लेकिन ये कोई तरीका नहीं है, ऐसे कोई सरवाइव नहीं कर सकता। और मेरे पास आपकी इस समस्या का ऐसे कोई सटीक इलाज नहीं है कि आप ये बोलो या ये कर लो या इधर उधर ध्यान लगाओ, क्योंकि ये अलग ही दिक्कत है, है ना। तो इसमें तो आपको कोई ना कोई एक्शन लेना ही पड़ेगा जिसमें आमने सामने बैठ के तरीके से बात की जाए कि इस समस्या का क्या हल है, और ये कोई तरीका है ही नहीं। जब शादी की है तो पति पत्नी को एक साथ रहने देना चाहिए, ये तो कोई भी अग्री करेगा। तो आप ये बात थोड़ा सा बाहर निकालो अपने घर से और अपने मैके में, और बाकी लोगों को बैठा के कोशिश करो कि बात हो और वो समझाएं आपकी सास को, तो शायद बात समझ जाए वो और ठीक हो जाए। बाकी जैसा व्यवहार जो वो अभी कर रही है, मुझे लगता नहीं वो किसी की भी बात समझेंगी, पर all you can do it's try, बस आप ट्राई ही कर सकते हो और कुछ नहीं।
अब लास्ट आता है इस पे ना, अभी तक जो मैं देख पा रही हूँ नो रिप्लाई भी आ चुके कि इनके पास मेरी तरह दो बेटियाँ हैं, लेकिन जिसके पास दो बेटी होती हैं उसको लोग बेटा करने के लिए फोर्स करते हैं, लोग ताने मारते हैं, क्या करें। इस पर बात एक बार मैं पहले कर चुकी हूँ कि मुद्दा ये नहीं है तानों का कि बेटी है, लोगों का काम होता है कहना। जब इनफर्टिलिटी होती है तो हर कोई ज्ञानी बन के कहता है भगवान एक चाहे बिटिया ही दे दे पर दे दे। फिर एक बिटिया हो जाती है, एक के बाद दूसरी बिटिया हो जाती है, आप इनफर्टिलिटी के श्राप से मुक्त हो गए, आपके पास बच्चे आ गए। आप लोगों को क्या चाहिए? लड़का। उल्टा कर दीजिए, दो बेटे हैं तब भी उन माँ बाप से भी आप बैठ के बात करना, उनसे भी लोग कहने वाले मिल जाएंगे भगवान एक बेटी दे देता। कई बार उनके अपने मन में मलाल होता है एक बेटी और हो जाती। तो भैया इंसान को ना कभी भी कहना चाहिए चैन नहीं है, ना अपनी लाइफ के लिए ना दूसरों की लाइफ के लिए। जहाँ तक ये है कि दो बेटी हैं और बेटा नहीं है तो लोग ताने देते हैं, उसका कैसे हम सामना करें, उसका सामना करना बहुत ही आसान है। कब? जब आपके लिए ये चीज़ ज़रूरी नहीं है बेटा होना। कहीं ना कहीं अगर आपके मन में भी ये इच्छा है या आपके हस्बैंड के मन में इच्छा है कि बेटा होना चाहिए, मेन वो ये है कि हस्बैंड की इच्छा मुझे जो लगता है वो इसमें इतनी मैटर नहीं करती। अगर औरत अपनी जगह मजबूत है कि भैया मेरी बेटियां काफ़ी हैं, मुझे नहीं चाहिए बेटा, तो वो इतनी स्ट्रांग हो जाती है, उसे फिर नहीं फ़र्क पड़ता, वो मुंह तोड़ जवाब दे सकती है किसी को भी कहने वाले को। जैसे मैं ऑब्सेस्ड तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ मुझे बेटियां पसंद थी। तो जब ये था कि प्रेगनेंसी हुई या कुछ भी हुआ, तो जब बेटियां हुई तो ऐसा हुआ था मेरे साथ भी कि स्टार्टिंग में आके दो चार ने बजाय खुशी मनाने के अफसोस व्यक्त किया। तो अनकॉन्शियसनेस में भी मेरे मुंह से यही निकला था कि मतलब इन्हें ले जाओ, मैं कुछ कह दूंगी, ये वाली बात आई थी पहले तो दिमाग में। लेकिन बात यही होती थी जब बाद में भी ये बातें हुई कि चलो पाँच साल बाद एक और प्लान कर लेना, हो जाएगा ये वो, तो मेरा जवाब यही होता था कि भाई अगर मेरा इनमें से कोई लड़का होता तो वो सैलरी का चेक आपको देता क्या? या मेरी लड़कियां हैं तो इनके दहेज की अलमारियां आपको खरीदनी है क्या? आपको फ़र्क ही क्या पड़ रहा है कि मेरे लड़कियां हैं या लड़का है, ये मैं जानूं मेरा हस्बैंड जाने, जिन्हें उनका करना है। और आज की डेट में तो ना लड़का पास रहता ना लड़की। तो अगर आप अपनी जगह पक्के हो ना कि आपके लिए सच में बेटियां काफ़ी हैं, आपको बेटे की इच्छा नहीं बची, आपको दो बच्चे चाहिए थे, आपको दो बच्चे मिल गए, भले वो बेटी थी या बेटा था। अगर आप सच में सेटिस्फाई हो तो आप लोगों को भी जवाब दे दोगे। कहीं आप अपने मन में ही सोचे बैठे होगे एक बेटा होता एक बेटा होता, तो ज़रा सा कोई आपकी दुखती रग छेड़ेगा ना कि अरे रक्षाबंधन है, एक बेटा होता, तो आप वहीं टप टप आंसू बहाने लगोगे और आप भी सोचोगे हाँ भाई एक बेटा होता तो कैसे होता, हो जाता। और जहाँ उसने देखा सामने वाले ने कि हाँ भाई सुन रही है, और ऐसा फ़र्क पड़ रहा है, फिर वो डिग्री बढ़ जाती है तानों की। ये होता है। जो कई कमेंट आ रहे थे ना कि बिग बॉस क्यों देखते हो, वल्गैरिटी है, बकवास शो है, ये वो वो अब आके ना इसका लेवल गिर गया बिग बॉस का। स्टार्टिंग के सीज़न जब मैंने देखे ना, मुझे चीज़ें समझ में आई कि ज़िंदगी भी सच में खेल की तरह है, भले कोई समझ के खेल रहा है या बेसमझे खेल रहा है, लेकिन है गेम ही, जिसमें आपको कुछ नहीं पता अगले दिन क्या होने वाला है। और जितने आप मेंटली स्ट्रांग हो उतना अच्छे से आप और लोगों को डील कर लोगे, जितना आप वीक पड़ोगे और लोग आपके ऊपर हावी होते हैं। हर रिश्ते में ये बात है। तो ये चीज़ मैंने सीखी है सच में <laughs> बिग बॉस से, उस शो से। तो ये जो लेवल है ना लड़ाई झगड़े का, निगेटिविटी मैं मानती हूँ, पहले वाली बात नहीं, और इस बार देख के मुझे खुद लगा कि नहीं है, वो लेवल नहीं है अब जो था पहले। अब जो क्राइटेरिया होता था, अलग-अलग फील्ड के लोग आते थे जो बिल्कुल अलग-अलग सोच के लोग रहते हैं, और फिर उन्हें आपस में रखा जाता था, फिर उनके विचार जो हैं वो क्लैश होते थे, और उसको देखने में समझ में आता था कि यार बंदा अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे वो भी ठीक है, अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे वो भी ठीक है, लेकिन जब दोनों लोग मिल रहे हैं कितनी बड़ी चिंगारी उठ रही है। तो वो चीज़ आपको हेल्प करती है कहीं ना कहीं कि मुझे लग रहा है मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन एक्चुअल में हो सकता है सामने वाला भी गलत नहीं है। तो ये बहुत चीज़ें समझ में आती हैं। और जो बेटी वाले केस में है वो वही है कि अगर आप स्ट्रांग हो, आप मेंटली प्रिपेयर्ड हो, अपने बच्चों के साथ खुश हो, तो ताने कोई ताने पहली बात तो देगा ही नहीं, बोलेगा भी ना तो वो आपको ताने नहीं लगेंगे, आपको लगेगा बोल रहा है। जब हम खुद महसूस करते हैं तो वो लगता है ताने, दुख देते हैं हमें, आपको फ़र्क ही नहीं पड़ेगा। अब मुझसे कोई नहीं कहता अब, जब तक ये तीन तीन चार साल की थी फिर भी कहीं इक्का दुक्का बातें सुनने में आ जाती थी इधर उधर, अब कोई नहीं कहता, पता है कि कुछ नहीं सुनना इसे, ये पक्की है, ये दो बेटियों के साथ ही खुश है बस। तो ऐसा है जी हिसाब किताब। आप अपना मन पक्का रखो तो ये टॉपिक आपकी लाइफ से हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा कि बेटी है और बेटा नहीं है। तो जी हमारी बातें होती हैं ख़त्म। अगर कोई भी बात इंटरेस्टिंग लगी हो, लगा हो कि मज़ा आया सुन के, या आपके काम आएगी सच में प्रैक्टिकल लाइफ में कुछ चीज़ों को हैंडल करने में, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और दूसरी चीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि ये वाली जो सीरीज़ है वो आपके कमेंट पे बेस्ड है। कमेंट है तो ये सीरीज़ है, कमेंट नहीं है तो ये सीरीज़ नहीं है, ठीक है जी। और जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, संडे में आएगी आपके पास, तो तब मैं लगी होंगी अपने संडे के स्पेशल कामों में, जो मैं शूट भी कर रही होंगी होपफुली, और आपके साथ शेयर करूँगी कल। तब तक के लिए bye bye, stay beautiful always.